हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर हम लोग कवर करने वाले हैं जो अगला टी ट्वेंटी का मैच होने वाला है DGA vs ECC के बीच में। इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको दोनों ही टीमों के पूरी इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगा बैटिंग ऑर्डर के साथ। दोस्तों कौन से प्लेयर आपको इस मैच के अंदर ओपन करते हुए दिखेंगे, कौन से प्लेयर फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए नजर आएंगे, सारे प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर के साथ दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि कौन से बॉलर आपको इस मैच के अंदर चार ओवर तक बॉलिंग करते हुए दिखेंगे और किसे आप कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए ले सकते हैं। सारे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो के अंदर शेयर करने वाला हूँ। तो दोस्तों एक बार इस वीडियो को लास्ट तक जरूर वॉच करना पूरी इन्फॉर्मेशन के लिए। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लें। इस वीडियो के नीचे दोस्तों आपको सब्सक्राइब का बटन मिल जाएगा, इस पर एक बार क्लिक कर दे। साथ ही साथ यहाँ पे जो बेल आइकन दिया हुआ है इस पर क्लिक करने के बाद आपको ऑल का ऑप्शन देखने को मिलेगा। दोस्तों इसको एक बार सेलेक्ट जरूर कर लेना ताकि आने वाले टी टेन और टी ट्वेंटी मैचेस का वीडियो मैं जैसे ही अपलोड करूँगा आपके पास सीधे नोटिफिकेशन जाएगा और सारे मैचेस का जानकारी आपको इसी प्रकार मिल पाएगा। दोस्तों अगर आपको हमारा बताया गया स्टैट्स पसंद आता है, इस वीडियो से अगर आपको ज़रा भी हेल्प मिलता है तो एक बार इस वीडियो को लाइक करके दोस्तों हमें सपोर्ट ज़रूर करें। और सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। दोस्तों यहाँ पे ना आपको एक एरो का बटन मिल जाएगा, अगर आपने यूट्यूब अपडेट किया है तो फिर दोस्तों आपको इसी प्रकार मोर का ऑप्शन देखने को मिलेगा। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हैं आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक शो हो जाएगा। इस ग्रुप में ज्वाइन करना ज़रूरी है दोस्तों, क्योंकि लाइनअप के बाद आपको फाइनल टीम यहीं पर मिलेगा। अगर कोई भी चेंजेस होता है तो एक बार ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कर लेना दोस्तों। अभी तो हम लोग टीम बनाएंगे ही, लेकिन हो सकता है कि एक दो प्लेयर आफ्टर टॉस चेंज होता है तो ऐसा स्थिति में आपको फाइनल टीम अपडेट कर दिया जाएगा, ठीक है। तो एक बार जरूर से जरूर ज्वाइन कर लेना। इस वीडियो के नीचे मैंने आपको लिंक शेयर कर दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और जहां आप कमेंट करते हैं दोस्तों पहला कमेंट पे लिंक आपको पिन कर दिया है, आप क्लिक करके आसानी से ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए अब स्टैट्स की ओर आगे बढ़ते हैं दोस्तों। ये जो मैच है ये रात दस बजे आपको ये मैच देखने को मिलेगा। एसएससी एकेडमी दुबई में ये मैच होने वाला रहा। यहाँ का आपको पिच रिपोर्ट लगभग पता है दोस्तों, बैलेंस पिच है, बैट्समैन और बॉलर्स दोनों को ही अभी तक इक्वल सपोर्ट देखने को मिला है दोस्तों। बाकी डीजीए के जो टीम है पहला मुकाबला खेल चुका है डीडीडी के खिलाफ, जो यहाँ पे हुआ था दो सौ सोलह का टारगेट दिया था, लेकिन डीजीए की टीम इस रन को दो सौ नौ तक ही चेस कर पाए थे। पहला मुकाबला डीजीए की टीम जो है दोस्तों यहाँ पे लॉस करते हुए आए हैं। वहीं सेकंड मैच अगर आप देखेंगे डीजीए की टीम वन फोर्टी सेवन तक यहाँ पे चेस कर लिए थे दोस्तों, देख सकते हैं यहाँ पे विन करा है। और थर्ड मैच यहाँ पे वापस से लॉस किया था जो एसबीडी के खिलाफ हुआ था, यानी मात्र एक मैच ऐसे अभी तक जीत पाए हैं तीन मैच के अंदर, अभी तक मात्र एक ही मैच जीत पाए हैं, ठीक है। लेकिन ईसीसी का अगर आप रिकॉर्ड देखते हैं दोस्तों तो ईसीसी की टीम ने अभी तक एक ही मैच खेला जो कि I N W के खिलाफ हुआ था, दो सौ दो का टारगेट दिया था, लेकिन ईसीसी की टीम इस रन को आसानी से चेस कर लिए थे। देख सकते हैं उन्नीस ओवर चार गेंदों पे दो सौ चार रन बना दिए थे दोस्तों। इस मैच के अंदर देखेंगे ना तो ईसीसी की टीम ज़्यादा मजबूत नजर आएंगे दोस्तों डीजीए के मुकाबले, ठीक है। चलिए बैटिंग ऑर्डर पर आगे बढ़ते हैं। मोहम्मद हसन आपको ओपन करते हुए दिखेंगे, प्लस दो ओवर गेंदबाजी करते हैं दोस्तों। पहले मैच के अंदर ओपन करते हुए इन्होंने दस रन स्कोर करा है, दो ओवर का बॉलिंग करा था लेकिन विकेट निकाल पाए थे, फिर तीस रन प्लस एक विकेट निकाले हैं। वही अगर आप सैयद असर की बात करेंगे दोस्तों, ये ओपन करते हुए पहले मैच के अंदर आठ रन बनाए थे, एक विकेट में निकाला है, फिर यहाँ पे तिरपन रन, फिर यहाँ पे तीन रन स्कोर करा है। टोटल देखोगे तीन मैच के अंदर चौंसठ रन बना के एक विकेट निकाल चुका है। बाकी यहाँ पे उजर हैडर पहले मैच के अंदर देखोगे दोस्तों तो यहाँ पे एक ही मैच खेला जहाँ पे पचास रन बना के एक विकेट निकाल चुके हैं दोस्तों। ये ओपन प्लस चार ओवर इनका फिक्स रहता है, जो कि पहले मैच के अंदर इन्होंने दोस्तों यहाँ पे पचास रन बना के एक विकेट निकाला हुआ है। तो इस प्लेयर को अपने टीम के अंदर जरूर से जरूर ट्राई करना, बैटिंग बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट दे सकते हैं। मोहम्मद मोहम्मद असलम शहजाद जो कि फर्स्ट राउंड पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर दोस्तों तीस रन स्कोर करा है, फिर यहाँ पे उन्नीस रन बनाया हुआ है। टीम के फर्स्ट राउंड का बैट्समैन है, दो मैच के अंदर टोटल अगर आप देखेंगे तो फोर्टी नाइन रन स्कोर कर चुका है। सैयद हसनैन राजा सेकंड राउंड पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर सोलह रन, फिर यहाँ पे फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए उनतीस रन स्कोर करा है, फिर चार रन बनाया हुआ है। तीन मैच के अंदर टोटल उन्होंने फोर्टी नाइन रन बनाया हुआ है। बाकी पे रहमान गुल जो कि थर्ड थर्ड नंबर पर खेलने के लिए आए थे, पहले मैच के अंदर तैंतीस रन, फिर चौंतीस रन, दो ओवर का बॉलिंग में ये फ्लॉप रहा था। टोटल तीन मैच के अंदर सिक्सटी सेवन रन उन्होंने स्कोर कराया दोस्तों। वकास अहमद खान जो कि फोर्थ राउंड पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर छियासठ रन, फिर यहाँ पे सड़सठ रन स्कोर करा है। टीम का मिडिल ऑर्डर का बैट्समैन है दोस्तों, दो मैच के अंदर टोटल देखेंगे तो एक सौ तैंतीस रन बना चुका है। देखो बहुत अच्छे फॉर्म पे चल रहे हैं, बहुत बढ़िया स्कोर करा है दोनों मैच के अंदर, आप देख सकते हैं। बाकी सजद तलत की बात करें तो दोस्तों पहले मैच के अंदर उन्नीस रन, फिर चार रन, फिर सात रन, तीन मैच के अंदर टोटल अगर आप देखेंगे तो तीस रन उन्होंने स्कोर करा है। मोहम्मद अदनान कासर की बात करेंगे दोस्तों तो पहले मैच के अंदर फ्लॉप, दूसरे मैच के अंदर भी इनको विकेट नहीं मिला है और लास्ट मैच के अंदर एक विकेट इन्होंने निकाले हैं। तीन मैच के अंदर टोटल अगर आप देखेंगे तो एक विकेट इनको मिला है। मोहम्मद सेहान पहले मैच के अंदर फ्लॉप, फिर एक विकेट, दूसरे मैच के अंदर भी ये फ्लॉप रहे थे। तीन मैच के अंदर टोटल एक विकेट निकाला हुआ है। वरुण अरोड़ा ये दोस्तों तीन ओवर का गेंदबाजी में ये फ्लॉप रहा था दोस्तों। यहाँ पे तहसीन यासिन की बात करेंगे तो पहले मैच के अंदर तीन विकेट, फिर एक विकेट, फिर यहाँ पे दो विकेट निकाला हुआ है। टोटल तीन मैच के अंदर अभी तक छः विकेट इन्होंने निकाल चुके हैं। तो गेंदबाजी फिक्स है दोस्तों, ये आपको चार ओवर बॉलिंग कंफर्म करते हुए आपको दिख जाएंगे, आप इनको अपने टीम के अंदर ट्राई कर सकते हैं। मोहम्मद आदिल की बात करेंगे दोस्तों तो एक एक यहाँ पे एक मैचेस खेला हुआ है जहाँ पे दो विकेट इन्होंने निकाला हुआ है। बाकी अतीफ जेप्ट को ड्रॉप करना है आपको, स्टार्टिंग ओवर पे गेंदबाजी आपको करते हुए नजर आएंगे तो एहसान यासीन आपको स्टार्टिंग ओवर पे गेंदबाजी करेंगे। सेठ असीर आपको ये जो है प्लेयर आपको दोस्तों यहाँ पे स्टार्टिंग ओवर पे गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे। लेकिन वो अगर आप देखोगे तो यहाँ पे तस्फीन यासीन के बारे में तो ये ये पावर प्ले के दौरान कुछ ओवर गेंदबाजी करते हैं दोस्तों और बाकी के डेथ ओवर पे आपको बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। बहुत इंपॉर्टेंट गेंदबाज है। बाकी मोहम्मद हसन भी आपको डेथ ओवर पे गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे। इसमें से अगर आप देखेंगे मोहम्मद असलम शहजाद, बिलाल बिलाल अमजद, वरुण अरोड़ा और लास्ट जो प्लेयर है मोहम्मद रेहान, ये चार प्लेयर आपको आपको बेंचेस प्लेयर में नजर आएंगे दोस्तों डीजीए की टीम की तरफ से ही। आप देख सकते हो दोस्तों लगभग आपको सेम बैटिंग ऑर्डर इस मैच के अंदर भी देखने को मिल जाएगा डीजीए की टीम की तरफ से। लेकिन ईसीसी का अगर आप रिकॉर्ड देखेंगे मोहम्मद शाहिर ओपन करते हुए 89 रन स्कोर करा है। बाकी यहाँ पे सोहेल भट्ट ये भी ओपन करते हुए 10 रन स्कोर करा है। ये दोनों के दोनों ओपनर बैट्समैन है ईसीसी की टीम की तरफ से। बाकी अहमद यहाँ पे बात करें दोस्तों यहाँ पे अहमद अमित खान के बारे में फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए नौ रन स्कोर करा, एक ओवर का गेंदबाजी में ये फ्लॉप रहा था। बाकी यहाँ पे चकूरा रवीन की बात करेंगे सेकंड राउंड पे खेलते हुए फिफ्टी टू रन स्कोर करा, तीन ओवर का गेंदबाजी में एक विकेट निकाले हैं। दोस्तों ये जो प्लेयर है बैटिंग तो करेंगे ही, साथ ही साथ आपको बॉलिंग से भी पॉइंट्स देने वाले हैं। इस खिलाड़ी को अगर आप चाहें तो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी ले सकते हैं, जो टीम के टॉप ऑर्डर पर बैटिंग करते हैं प्लस गेंदबाजी भी करते हैं। बाकी मजाबिल चरण थर्ड डाउन पे खेलते हुए आठ रन उन्होंने स्कोर करा है दोस्तों। लहरों की बात करेंगे दोस्तों चार नंबर पे खेलते हुए दस रन स्कोर करा है, एक ओवर का गेंदबाजी में ये फ्लॉप रहा था। बाकी यहाँ पे हैडर की बात करेंगे तो पाँच नंबर पे खेलते हुए चार रन स्कोर करा, दो विकेट निकाला हुआ है दोस्तों। तो ये बैटिंग टीम का मिडिल ऑर्डर में बैटिंग और यहाँ पे दोस्तों गेंदबाजी कंफर्म चार ओवर तक करते हुए दिख जाएंगे। ये काफ़ी अच्छी बात है ईसीसी की टीम की तरफ से, बहुत इंपॉर्टेंट गेंदबाज है दोस्तों। मोहम्मद यासिर छः नंबर पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर चार रन बनाए थे, चार ओवर का बॉलिंग भी किया था जिसमें से दो विकेट इन्होंने निकाला हुआ है। बाकी मोदासिर, मोहम्मद इस्माइल और यहाँ पे तो संतोष पिलाई, ये चार ओवर का बॉलिंग में हालांकि एक विकेट निकाले थे, लेकिन इन तीनों प्लेयर्स को अगर आप चाहें तो आप ड्रॉप कर सकते हैं। अब देखो स्टार्टिंग ओवर पर गेंदबाजी मोहम्मद यासिर और मोहम्मद इस्माइल आपको गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे स्टार्टिंग ओवर पे। बाकी डेथ ओवर में मोहम्मद यासिर और यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे अकलद हैडर आपको बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे डेथ ओवर में बॉलिंग, ठीक है। बाकी बेंचेस प्लेयर में देखेंगे मोहम्मद इमरान, विभव, यहाँ पे दोस्तों विभव सिंह, अनुराग निषाद, उमर सुल्तान, यहाँ पे अनुज ठाकुर, धीमन, ये ये जो चार पांच खिलाड़ी लगभग आपको बेंचेस प्लेयर में नजर आएंगे ईसीसी की टीम की तरफ से। बाकी ये सारे रिकॉर्ड्स आप देख सकते हो दोस्तों, DGA और ECC के सारे प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर आपके सामने है दोस्तों। इसमें से जिसका भी आपको रिकॉर्ड बेहतर लग रहा हो बैटिंग ऑर्डर को ध्यान में रखते हुए प्लेयर्स को अपनी टीम के अंदर आप ले सकते हैं। हालांकि मैंने आपके लिए एक डेमो टीम तैयार किया हुआ है, तो टीम एक बार आप देख लो, आपको और ज़्यादा हेल्प मिलेगा। दोस्तों शुरुआत करते हैं सबसे पहले विकेट कीपर से। तो यहाँ पे एम शाहिर को मैं ट्राई करूंगा, इनका रिकॉर्ड आपको पता है, बहुत बढ़िया प्लेयर है दोस्तों, इनको अपने टीम के अंदर आपको जरूर से जरूर ट्राई करना चाहिए। ओपन करते हैं, 89 रन स्कोर करा है ओपन करते हुए दोस्तों। बाकी एस हसनैन को मैं ट्राई करूंगा, इनका भी रिकॉर्ड आपने देखा है, एस हसनैन भी बहुत बढ़िया प्लेयर रहने वाला है दोस्तों, जो टीम के फर्स्ट राउंड सेकंड राउंड पर लगभग खेलते हुए दिख जाएंगे दोस्तों। तीन मैच के अंदर टोटल फोर्टी रन स्कोर करा, लास्ट मैच के अंदर ओपन करने के लिए आए थे, चार रन बनाया हुआ था। ध्यान रखना एम शाहिर तो बेस्ट रहेंगे ही, अगर आप चाहें तो इस मैच के अंदर दो विकेट कीपर के साथ भी आप टीम बना सकते हो आसानी से। बैटिंग में दोस्तों मैंने चार बैट्समैन को लिया हुआ है। डब्ल्यू अहमद बेस्ट रहने वाला है दोस्तों, डीजीए के टीम की तरफ से आपको पता है बहुत बढ़िया खेलता है दोस्तों, इनको अपने टीम के अंदर आपको जरूर से जरूर रखने चाहिए, बहुत बढ़िया पॉइंट्स दिया है पूरे इस टूर्नामेंट के अंदर। दो ही मैचेस अभी तक खेला है, लेकिन अगर आप देखेंगे दो मैच के अंदर तो 133 रन बना चुका है, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, इनको जरूर से जरूर ट्राई करना है। बाकी अगर आप देखेंगे दोस्तों तो एक और खिलाड़ी को लिया हुआ है, एम तनवीर को मैंने लिया हुआ है, इनका रिकॉर्ड आपने देखा है दोस्तों, एम तनवीर भी बहुत बढ़िया प्लेयर रहने वाले हैं, इनको भी अपने टीम के अंदर आपको ट्राई करना होगा। अभी तक दो ही मैचेस अभी तक इस टीम ने खेला है, लेकिन 40 रन बना के एक विकेट निकाल चुके हैं। टीम के कभी ओपन करते हैं, कभी थर्ड डाउन पे खेलने के लिए आते हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा, ठीक है, आप इनको ट्राई कर सकते हैं। ये हैडर को ट्राई करेंगे ईसीसी के टीम की तरफ से, इन्होंने भी बढ़िया पॉइंट्स दिया हुआ है दोस्तों इस टूर्नामेंट के अंदर। ती, तीन ओवर लास्ट मैच के अंदर बॉलिंग करा था, तीन ओवर में दो विकेट निकाले थे, पाँच नंबर पर बैटिंग करने के लिए आए थे दोस्तों। बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे, तो इस वजह से मैंने इनको अपने टीम के अंदर ट्राई किया हुआ है। दोस्तों मैं मोहम्मद यासिर की बात करेंगे, चार ओवर का बॉलिंग में इन्होंने भी दो विकेट निकाला था। ये चार बैट्समैन आपकी टीम के अंदर होना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। ऑलराउंडर में देखेंगे दोस्तों तीन ऑलराउंडर को लिया हुआ है, एस पिलाई बेस्ट रहेगा दोस्तों ईसीसी के टीम की तरफ से, इन्होंने भी काफ़ी बढ़िया पॉइंट दिया है, चार ओवर कंफर्म गेंदबाजी करते हैं, एक विकेट इन्होंने निकाला लास्ट मैच के अंदर। बाकी हम यहाँ पे एस आजिर को ट्राई किया हुआ है और यहाँ पे दोस्तों you header को लिया हुआ है, इनका सिलेक्शन कम है, लेकिन ध्यान रखना दोस्तों बहुत अच्छा पॉइंट्स दे सकते हैं दोस्तों, और दिया है अभी इस टूर्नामेंट के अंदर। तो मैं इनको अभी अपने टीम के अंदर ट्राई करूंगा। एम चरण को काफ़ी लोग ट्राई कर रहे हैं, लेकिन ध्यान रखना थर्ड डाउन पे खेलने के लिए आते हैं तो आप इनको यहाँ पे ड्रॉप कर सकते हैं। लास्ट मैच के अंदर जल्दी भी ये आउट रहा था तो आप चाहें तो इनको आप ड्रॉप कर सकते हैं। बाकी देखो मैं इनको अपने टीम के अंदर इस वजह से लिया, लास्ट मैच के अंदर ओपन करने के लिए आए थे, पचास रन बनाए थे, चार ओवर की गेंदबाजी में एक विकेट निकाले भी हैं। तो ये तीन प्लेयर जो है दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा ऑलराउंडर सेक्शन में। बॉलिंग में दोस्तों मैंने यहाँ पे तीन बॉलर को लिया हुआ है। टी यासिन कंफर्म आपको चार ओवर बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे दोस्तों, टीम के शानदार गेंदबाज है। एस अनवर को मैंने लिया हुआ है, एस अनवर भट्ट, ये भी डेथ ओवर में गेंदबाजी करते हैं। आर गुल को मैंने लिया हुआ है। अब टीम प्रीव्यू की बात करते हैं तो मेरा टीम आप देख सकते हैं कैप्टनसी के लिए दोस्तों यहाँ पे ये दोनों के दोनों कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए बहुत अच्छा ऑप्शन रहने वाला है। अगर यहाँ पे चाहें तो you Haider को भी ट्राई कर सकते हैं वाइस कैप्टनसी के लिए। लास्ट मैच के अंदर आपको पता है दोस्तों ओपन भी किए थे, चार बार गेंदबाजी भी किए थे, तो ये आपके पास एक थर्ड ऑप्शन है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का। बाकी इस टीम को सेव कर ले दोस्तों और लाइनअप का वेट करना। अगर एक दो प्लेयर आप चेंजेस करना चाहते हैं अपने साइड से तब कर सकते हैं, बाकी लाइनअप का वेट करना। अगर मेरे टीम में अगर एक दो प्लेयर चेंज होता है आफ्टर टॉस तो फाइनल टीम मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूंगा, एक बार जरूर ज्वाइन कर लेना है आपको। इस वीडियो के नीचे मैंने आपको लिंक शेयर कर दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जहां आप कमेंट कर दोस्तों, पहला कमेंट पर लिंक आपको पिन कर दिया है, आप क्लिक करके ईजी ज्वाइन कर सकते हैं। Thanks for watching, जय हिंद।